पल्पल नियूस के नियूस रूम में आप सबी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ नदीव मक्रम खबर के शुरुआत करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी अपील अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आने वाले नए वीडियो के अपडेट आपको लगातार मिलती रहे और अगर ये वीडियो आफेस्बुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर देख रहे हैं तो इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो कीज और फेस्बुक पर हमारे पेज को लाइक करना ना पूलिएगा सोशल मीडिया पर सुबरे से एक खबर वाइरल हो रही है और वो खबर ये थी कि 25 लाग से ज्यादा मुसल्मान भोपाल में एकठा होने वाले हैं इस खबर को लेकर के तमाम टैक मेरे पास आने शुरू हुए और तमाम लोगों ने फौन करके हिदायत दी के नदीम भाई आपको इस पर खबर करनी चाहिए ये खबर असल में क्या है इसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा पर जो बाते सामने आ रही हैं इसे लेकर के जिसे अलग-अलग मायने दिये जा रहे हैं उन मायनों प 25 नॉंबर तक भोपाल में होगा जिसके लिए 25 लाग से स्यादा मुस्लिम वहाँ जुटने वाले हैं जिसे लेकर के ये खबर सोशल मीडिया पर वाइरल हुई है पर इससे पहले इन 6 पॉइंटों पर बात करूंगा उससे पहले क्या है पूरा मामला उसके बारे में जान ल साख मुस्लिम शामिल हो सकते हैं दुनिया के पांच बड़े इसलामिक आयोजनों में से एक आलमी तब्लीकी इस्तमा के पहले दिन सामोहिक निकाह होंगे इसके लिए रजिस्टेशन की प्रक्रिया कांगलात में शुरू हो चुकी है इस्तमा का आयोजन 22 नॉमबर से शुर के पहला मौका होगा जब आयोजन चार दिन कराएगा सभी को भलाई और इंसानियत के पैगाम के साथ आलमी तब्लीकी इस्तमा का मुख्य उद्देश धर्म की सही शिक्षा देना है इसके लिए तीन दिन उल्मा की तक्रीर और बयान होंगे इसी के साथ पिछले कई सालों स इस बार ये निकाह आयोजन के पहले ही दिन होंगे आज के इस दौर में जब लोग शादी बया के मौके पर शान और शौकत दिखाने की होड मची हुई है जो कई बार फिजूल खर्ची ही होता है जबकि उस रकम से कई जरूरत मंदों का भला किया जा सकता है इसी कारण इस सालों पहले यहां पहल की गई थी इसी के मद्दे नजर यहां हर साल फ्री में चार-पांच सो निकाह होते हैं जो फिजूल खर्ची से बचने का बड़ा संदेश है इसतमाई निकाह के लिए दुलहा और दुलहन पक्ष को पहले कागजात में रजिस्टेशन कराना होता है इसके बाद उनका नाम सुची में शामिल कर लिया जाता है। इसकी प्रक्रिया अभी जारी है। आपको बता दे कि इस साल इस्तमा का ये बात्रमा आयोजन होगा। अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार मध्यप्रदेश की राजधानी बोपाल में देश दुनिया से आए करीब 25 लाग से ज्यादा मुस्लिम समुदाय के लोग शिर्कत करने पहुँचेंगे। यहाँ के इंतजाम और विवस्ता को बनाने के लिए तेजी से काम शुरू किया गया है। इस्तमा की व्यवस्तित बराय रखने के लिए मुस्लिम समुदाय के हजारों लोगों के साथ साथ प्रशासन का भी बड़ा योगधान रहता है तो दोस्तों आपने देखा के तब्लीकि इस्तमा 22 से 25 नॉंबर तक भुपाल में होने वाला है जिसमें 25 लाग से ज्यादा मुसल्मान जुटेंगे और वो संख्या बहुत ज्यादा होगी इसलिए उसके पुक्ता इंतजाम महाराश्टर प्रशासन ने पूरी तरीके से कर ली है तो वहीं मुस्लिम तन्जीमे भी इसको पूरी तरीके से सफल बनाने में लग चुकी है तो इन इस इस्तमे पर अच्छे बिंदों पर अगर नज़र डाली जाए तो इन पहलूं पर मैं आप लोगों के सामने बात करना चाहूंगा जिसमें पहला पहलू ये निकल करके आ रहा है कि दुनिया के पांच बड़े इस्लामिक आयजनों में से एक है आलमी तबली की इस्तमा ये दुनिया के पांच बड़े इस्लामिक आयजनों में से एक होता है जिसमें हर साल तबली की इस्तमा करवाया जाता है जिसमें ज्यादा से ज्यादा संख्या में लोग जुड़ते हैं और एक एकता का पैगाम दिया जाता है क्योंकि नफरत भरे महौन में आजकर नफरत जिस तरीके से लोगों के सामने परोसी जा रही है तो वहीं इस तमें के जर्ये एक एकता का पैगाम और महबत का पैगाम देने की कोशिश हर साल की जाती रही है तो वहीं अगर बात की जाए दूसरे पहलू पर तो ये 22 से 25 नॉमबर तक चलेगा 22 से 25 नॉमबर तक भोपाल पुरा भरा हुआ रहेगा क्योंकि 25 नाग से ज्यादा मुसल्मानों की आने की संक्या है जो देश से ही नहीं बलकि दुनिया से भी वहाँ पहुचेंगे और इसमें एक से बढ़ करके एक आलिम शिरकत करेंगे जो दुनिया में एक महबत का पैगाम देने की कोशिश करेंगे तो वही अगर तीसरे पहलो पर आप लोगों की नजर डालू तो बाहतर सालों में ये पहला मौका है जो जार दिन चलेगा क्योंकि बाहतर साल की अगर बात की जाए तो एस्तिमा जादातर तेन दिन तक के लिए होता था तो ये इस्तमा पहली बार होगा जो चार दिन तक चलेगा जिसमें 22 से लेकर के 25 नॉमबर तक हर वो बातें बताई जाएंगी जो इस्तमे में होती आई है तो वहीं अगर बात की जाए इसमें पहले दिन पर 400-500 से जादा शादियां करवाई जाएंगी क्योंकि ये पहली बार होगा जहां इसमें में ये पिछले साल से शुरुआत की गई जहां गरीब लड़के लड़कियों की शादी कराई जाएगी और इसके लिए रजिस्ट्रेशन होता है और इस रजिस्ट्रेशन के जरिये मिलाप होता है और शादी कराई जाती है जिसमें तमाम आलिम लोग शरकत करके उन जोड़ों को नेक दुआओं से नवास्ते हैं जो उसके असली हगतार होते हैं तो ये पहली बार इस तमे के ज़र ये एक मिसाल देने की कोशिश की गई है और ये 400-500 शादिया इसलिए भी की जा रही है क्योंकि आज के मौझूदा दौर में जिस तरीके से शादियों में फिजूल खर्ची होती है और अपनी मान को दिखाने के लिए अपने वर्चस को दिखाने के लिए चाहे लड़के की शादी हो चाहे लड़कियों की शादी हो इसके लिए एक अलग से अपना रुटबा दु बचा जा सके और अगर आपको अपने बच्चों की शादी बेखर्च करना ही है तो उन जरूरत मंदों की जरूरतों को पूरा कीजिए जो उन चीजों के लिए तरस्ते हैं जिसके लिए वो एक निबाला तक खाने के लिए सौबार सोचते हैं तो ये तबली की इसमे से एक बहुत बड़ा पैगाम देने की कोशिश की जाएगी जिससे दुनिया भर में उसकी तारिफ होती हुई दिख रही है तो वहीं अगर पांचवे पहलों पर बात करूँ भलाई और इंसानियत का दिया जाएगा पैगाम इसमे में भलाई और इंसा इंसानियत पुरी तरीके से खत्म हो चुकी है लोगों में सेहनशिलता नहीं रही और वो सेहनशिलता अब नफरत के जुआला की तरह हर किसी के सीने में धदक रही है जिससे वो पूरे देश को पूरे शेहर को जलाने के लिए तैयार बैठी है तो इस तमें के जर ये एक ब पहलों पर अगर बात करूं तो इस साल स्थमा का ये 72 वा आज़टन हो ओगा ये तबली की आृमी तबली की इस्थमा बहतर वा आज़टन हो जो भूपाल में रखा गया है तो भूपाल भी पूरी तरीके से तैयार है और माहराष्ट की सरकार हो चाहे प्रशासन हो वो इस इसते में से जुड़ी तमाम जानकारियों को ले करके आपके सामने हाजिर होता रहूंगा, आपको ये खबर कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आ करके अपनी राय जरूर दीजिएगा, शुक्रिया झाल पुक्रिया